नमस्वात स्थिय fulfillment वर्टू starting में आप सभी का हार दीक अभीनंदन तो दोस्तो आज बात करेंगे कि कैसे इνसाम 200 साल जी सकता है तो दोस्तों सबसे पहले हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब तो दोस्तों क्योती हमारे चैनल को सब्सक्राइब इसलिए करना है क्योंकि सबसे पहले सबसे फ्रेश टॉपिक आप तक पहचाया चाह सके तो दोस्तों बात करते हैं कि कैसे आप 200 साल जीवत रह सकते है तो दोस्तों टॉपिक बहुत जादा रोचक होने वाला है कैसे हम 200 साल जी सकते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हमें ये जानना होगा क्या 200 साल जीना पोसीबल है तो दोस्तों आपको बताते कि जो हमारा गौर में इत्यास है वो बताता है कि जो भारतिये थे सबसे पहले जो आरियन थे उनकी जो एज थी जो उनकी एवरज एज थी वो 200 साल से भी ज़ादा थी अगर बात करें विशब बर की तो विशब बर में ऐसी कई उधारने मिलती हैं जहां पर ओस्तन आयू जो है 100 साल से ज़ादा 200 साल के लगबग बहुत सी जहां हम बहुत पुरानी बात नहीं कर रहें अगर बात करें मानकोर की जहां मानकोर आज भी पत्याला में भारत के पंजाब में पत्याला में रहती है और मानकोर की अगर एस की बात करें तो मानकोर जो है 100 क्रोस कर चुकी है इसके बावजूद भी वो काफी अची रेस लगार लेती है, इसके बावजूद भी वो अच्छा खापी लेती है, और अवस्तन जो हमारे 50 साल जा 60 साल का व्यक्ति नहीं कर सकता, मान को और बड़ी इजली कर सकती है, ऐसा क्या है, ऐसा क्या है कि वो लोग इतनी इजी डंग स सु साल कर लेते हैं, 200 साल के भी करीब पहुंच जाते हैं, ऐसा क्या है कि वो क्या नुकता है जो हमारे पास नहीं है, तो दोस्तों ज़ल्द ही बताने जा रहे हैं, वो नुकते जिस से आपकी उमर भी बढ़र हो सकती है, 200 साल, जी हाँ, आपने बिलकु ठीक सुना, हो सकती है दोसों साथ सो दोस्तों अभी अपने दोस्तों को अपने मित्रों को अपने फ्रेंड को इस वीडियो को आगे बेजें क्योंकि हमको चेंज करना है भारत का ओस्तन आयू सो दोस्तों अभी बताने जा रहे हैं कि कैसे वो कौन से टिप्स है जिससे हमारी आयू बढ़ सकती है तो दोस्तों सबसें पहला टिप्स है कि आपको अपने खान पीन का ध्यान रखना होगा, आप जानती हैं कि जब हमारे दादा, पर दादा जा लककर दादा जो वो खाना खाते थे, तो वो बहुत ही नैचरल फूड खाते थे, अगर बात करें खान पीन की, तो उसमें कम से कम म इस्तमाल होना चाहिए, कम से कम हमको तीखी चीजे खानी चाहिए, और कम से कम तली हुई चीजी खानी चाहिए, जादा से जादा चीजों को natural way से खाना चाहिए, इससे आप बहुत ही जादा तंदरुस्त रहेंगे, आपका लीवर जो है अच्छा रहेगा, फिट रहेगा, औ और उसके बावजूद नमबर टू पर है आपकी exercise, जी हाँ, बिल्कुल ठीक सुना, आपको हर रोज exercise करनी होगी, पुराने समय में हमें खेती करनी पड़ती थी, हमें हर रोज हर काम के लिए मेहनत करनी पड़ती थी, वो मेहनत आपकी बोड़ी को मजबूत बनाती थी, सो करते हैं, फिर भी तो हमारी उमर जो है, वो उस्तन साट साल, सतर साल, ज्यादा से ज्यादा 80 सार रहती है, सो दोस्तों बता दें कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा टिप्स है, जो हम आपको सब से अंत में बताएंगे, वो लास्ट वाला टिप्स क्या है, कैसे बढ़ेगी आ आपको रोज जोगा करना है, सो दोस्तों आपको हर रोज जोगा करना होगा, जोगा करने से आपको होता गया है, कि जब हम जोगा करते हैं, तो हम ज्यादा हेल्थ ही रहते हैं, हम ज्यादा फिट रहते हैं, हम सुबह से लेकर शाम तक मुस्कुराते रहते हैं, सो दोस्तों हमें हर रोज जोगा करना होगा नमबर फाइब पर जो टिप्स है दोस्तों वो बहुत ही जादा खूबसूरे टिप्स है जी हाँ हमको हर रोज मेडिटेशन करनी होगी पुराने समय में रिशी मुनी लाखो साल मेडिटेशन करते रहते थे वो ध्यान अवस्ता में इतनी जादा आयू जो है प्राप्त कर लेते थे कि जो आज के मनुक्ष्य के लिए सपना लगता है तो दोस्तो हमको meditation करनी होगी इसके इलावा भी हमें क्या करना चाहिए आयू बढ़ाने के लिए तो वो last tips जिहां last tips है वो last tips यह है कि आपको अच्छा और लंबा सोचना होगा आपको कम से कम जे सोचना होगा कि भाई अभी तो मैं 300-400 साल जिऊंगा जाऊंगा नहीं कहीं पर जी हाँ बिल्कुल ठीक सुना जैसा आप सोचोगे वैसा ही आपके साथ गटित होता है माना गया है कि अगर आप यह सोचे और positive सोचे कि भाई मेरे को तो दुनिया में कुछ अच्छा काम करके ही जाना है भाई मैं दुनिया में अच्छा काम किये के बिना नहीं जाऊंगा अभी तो मेरी easy क्या हुई है तो दोस्तों अगर आप ऐसा सोचोगे तो आप easily 200 भी क्रोस कर जाओगे 100 की तो बात चुड़ो तो दोस्तों हो सकता है कि आने वाले समय में हम सब की एज जो है वो 200 क्रोस कर जाए तो दोस्तों एक बार फिल सोलने सबसे पहला है tips है कि लंबा सोचो यह सोचो कि मैंने 200 क्रोस करना ही करना है दूसरा है कसरत हर रोज करनी है नमबर थ्री है अच्छा खाना खाना ही है नमबर फॉर्थ है कि हमें नैच्रल वे में खाना खाना है नमबर फाइव है हमको जोगा करना ही करना है हमको हर रोज जोगा करके ही रहना है जोगा जो है हमारी बोडी को फिट करता है तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जादर से जादर शेयर करें शेयर करना भूलो मत